नमस्कार प्रिय मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel anvira education पर। मैं mahendra banjara आप सभी को reasoning सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूं और आज मैं आप लोगों के बीच reasoning की बहुत ही शानदार क्लास लेके आया हूं। और आज की इस क्लास में हम पढ़ने वाले हैं दिशा परीक्षण। ये दिशा परीक्षण का पार्ट थ्री है, तो आप अच्छे से इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अच्छे से अपने मित्रों तक इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि ये वीडियो आपके और आपके अन्य मित्रों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण उपयोगी सिद्ध होगा। आप जिस भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, हर एग्जाम में reasoning का बहुत ही महत्व बढ़ चुका है, इसलिए reasoning वाले कॉन्सेप्ट को विशेष तौर से आप अपनी नोटबुक में अच्छे से लिखिएगा और उनके अच्छे से नोट्स बनाइएगा, ताकि जब आप एग्जाम हॉल में अपने पेपर की और पेपर को देखो, पेपर को हल करो, तो उस टाइम आपके एग्जाम में आप अच्छे से ये सारे टॉपिक क्लियर कर सको reasoning से संबंधित। और playlist में आप लोगों के लिए reasoning के सारे वीडियोस टॉपिक के साथ अपलोड कर दिए गए हैं, तो आप अच्छे से उन्हें वहां से जाके देख सकते हैं। और आपका जो सपोर्ट मिल रहा है उसे इसी प्रकार बनाए रखें। नए हैं तो channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने से आपको जो भी नई जानकारी आएगी वो बहुत जल्द आप लोगों तक पहुंच जाएगी। तो आज का अपन कॉन्सेप्ट शुरू कर रहे हैं और मैंने आपको कहा ये पार्ट थ्री वीडियो है। पार्ट टू नए हो तो पहले पार्ट वन और पार्ट टू जरूर देख ले, क्योंकि वो चीजें देखने के बाद सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। और आज की हेडिंग है अपनी पाइथोगोरस प्रमेय। पाइथोगोरस प्रमेय के ऊपर आधारित मैं आज प्रश्न करवाने वाला हूं। अब पाइथोगोरस प्रमेय है क्या, गणित से इसका संबंध है और हम इसे reasoning में लेके आ गए हैं, तो वो देखिएगा पाइथागोरस प्रमेय पर आधारित प्रश्न। और है क्या इसे पहले वो भी मैं आपको समझा दूं। इसके अंदर एक समकोण त्रिभुज की बात होती है और समकोण त्रिभुज में तीनों भुजाओं में एक संबंध बनता है। वो संबंध क्या होता है? वो संबंध होता है सबसे बड़ी भुजा का वर्ग अन्य दो छोटी भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। ये है पाइथागोरस संबंध। अगर कोई समकोण त्रिभुज आपके सामने बन जाए, ये ध्यान रख लीजिएगा आप लोग। तो यहाँ पे लिख देता हूं, सबसे बड़ी भुजा को कर्ण बोला जाता है। कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर। ये अपना संबंध है पाइथागोरियस संबंध। प्रश्न लूंगा तब आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो पहला प्रश्न शुरू कर रहे हैं। सोहन 10 किलोमीटर उत्तर दिशा में जाता है। प्रश्न अच्छे से आपको लिखने हैं और ध्यान अच्छे से लगाइएगा, पूरा वीडियो देखिएगा।
सोहन 10 किलोमीटर उत्तर दिशा की ओर जाता है, उत्तर दिशा की ओर जाता है। अब आपको इस टॉपिक से मैं पहले बार-बार बोल रहा हूं कि पार्ट वन जरूर देख ले, क्योंकि वहां दिशाओं से संबंधित प्रॉब्लम, बाएं दाएं से संबंधित प्रॉब्लम, वो सारी आपकी सॉल्व हो जाएगी। क्लियर है ना? तो यहाँ पे 10 किलोमीटर उत्तर दिशा में सोहन जाता है और फिर 6 किलोमीटर दक्षिण दिशा की ओर जाकर, फिर 6 किलोमीटर दक्षिण दिशा की ओर जाकर, दक्षिण दिशा की ओर जाकर की ओर जाकर तीन किलोमीटर, तीन किलोमीटर, पूरा ध्यान दीजिएगा, पूर्व दिशा में चलता है, पूर्व दिशा में चलता है। तो आपको यहाँ पर आगे प्रश्न में क्या पूछा गया है, तो बताओ वो प्रारंभिक स्थान से, बताओ वो प्रारंभिक स्थान से कितना दूर और किस दिशा में है। तो बताओ वो प्रारंभिक स्थान से, तो बताओ वो प्रारंभिक स्थान से कितना दूर वह किस दिशा में है, कितना दूर वह किस दिशा में है। और आपको कैसा भी प्रश्न इस दिशा परीक्षण में मिल जाए, डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि डरने से किसी चीज़ का हल नहीं होता है। आप कंटिन्यू अगर पूरा वीडियो देखोगे तो आप नो डाउट आपके दिशा परीक्षण का कॉन्सेप्ट पूर्णतः अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन भी है सात किलोमीटर, ऑप्शन बी सात किलोमीटर के साथ आपके लिए दिशाएं भी हैं, उत्तर पूर्व दिशा। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है पाँच किलोमीटर उत्तर पूर्व, पाँच किलोमीटर उत्तर पूर्व। ऑप्शन सी है सत्रह किलोमीटर, वो भी कौन सा, दक्षिण पूर्व। और डी है नन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं। तो अच्छे से अपन इस प्रश्न को हल करेंगे। सोहन 10 किलोमीटर उत्तर दिशा में जाता है, तो पहले एक चीज समझ लीजिए, ये दिशाएं हैं, ये उत्तर दिशा है, ये दक्षिण है, ये पूर्व है, ये पश्चिम दिशा है। अब ये चार दिशाएं हैं, प्रत्येक का ये बायां है, ये दायां है, ये बायां है, ये दायां है, ये बायां, ये दायां, ये बायां है और ये दायां। आपको ये ध्यान रखना है। तो उत्तर दिशा में सोहन चलना शुरू करता है, माना सोहन का ये प्रारंभिक स्थान, प्रारंभिक स्थान यहाँ पर है। यहाँ से 10 किलोमीटर उत्तर दिशा की ओर चलता है, ये 10 किलोमीटर वो कौन सी उत्तर दिशा में चला। फिर 6 किलोमीटर दक्षिण दिशा में चलता है, तो दक्षिण दिशा किस ओर है, नीचे की ओर ही है। तो अभी वर्तमान में वो यहाँ है, इसलिए ये प्रश्न बड़े महत्वपूर्ण हो जाते हैं क्योंकि वापस उसी रास्ते पे चलना होता है। ये पूर्व उत्तर की ओर चला, फिर नीचे आया, कितना? छह किलोमीटर। कितना किलोमीटर? छह किलोमीटर। छह किलोमीटर दक्षिण में चला, दस किलोमीटर उत्तर में, फिर तीन किलोमीटर पूर्व। अब वो यहां पर है, पूर्व में चलने के लिए उसे उस तरफ घूमना पड़ेगा, लेकिन वो पूर्व में कितना चला? तीन किलोमीटर। ये तीन किलोमीटर कौन सी दिशा में? पूर्व दिशा में। वापस रिपीट कर रहा हूं, अच्छे से समझिएगा। प्रारंभिक स्थान से दस किलोमीटर उत्तर दिशा में चला, उसके बाद छह किलोमीटर कहाँ चला? दक्षिण में, और अभी वो यहाँ है, यहाँ से पूर्व दिशा में घूम जाता है। तो ये तो प्रारंभिक स्थान है, ये अंतिम स्थान है इसका, और प्रारंभिक स्थान से अंतिम स्थान की ये वाली दूरी कितनी है बतानी है आपको, तो बता दीजिए। ये यही करना है। यहाँ पर ये नब्बे डिग्री की स्थिति बनी, ये कितना है? तीन किलोमीटर। अब ध्यान दीजिएगा, ये कितना है? तीन किलोमीटर। ये पूरा दस था, दस में से ये छह है, नीचे कितना बचा? चार किलोमीटर। क्लियर? ये चीज अपन को चाहिए। सबसे बड़ी भुजा निकालनी है तो दोनों का वर्ग करके जोड़ दीजिए। यहां पे देखे ये वाली भुजा चाहिए तो चार का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर बराबर में ये के स्क्वायर, तो के स्क्वायर बराबर चार का स्क्वायर सोलह, तीन का स्क्वायर नौ, सोलह और नौ कितना होता है? पच्चीस। स्क्वायर हटेगा तो रूट आएगा, पच्चीस किसका है? पाँच का, पाँच किलोमीटर। ये वाली दूरी कितनी है? पाँच किलोमीटर। पाँच किलोमीटर एक ही ऑप्शन में है, ऑप्शन बी राइट है, लेकिन वो प्रारंभिक स्थान से क्या वास्तविकता में उत्तर पूर्व की ओर ही है क्या? नन ऑफ दीज भी इसमें ऑप्शन है, इसलिए ये चीज चेक करनी बहुत जरूरी है। अभी ये स्थिति उत्तर दक्षिण, ये पूर्व ये और पश्चिम, ये उत्तर है, ये दक्षिण है, ये पूर्व है, ये पश्चिम है, इन दोनों के बीच की दिशा कौन सी होती है? ये ये वाली दिशा कौन सी है? उत्तर पूर्व। कौन सी दिशा है? उत्तर पूर्व। और कितनी दूरी है? पांच किलोमीटर। तो यही तो अपना आंसर है। अच्छे से ये चीज़ें लिख लीजिएगा, इतनी गहराई से आपको ये चीज़ें नहीं मिलने वाली है। सीधा सटीक आंसर दिया जाता है, लेकिन आंसर तक पहुंचने का पूर्णतः निचोड़ ये तरीका है। और मैं आपको कुछ एक सीधे चीज़ें बता रहा हूं, जैसे यहां पर ये तीन और चार आ जाए तो ये पांच ही आएगी, इसलिए कुछ एक चीज़ें याद कर लीजिए। आधार या लंब, लंब या आधार, और इधर लिख रहा हूं कर्ण। कर्ण यानी सबसे बड़ी भुजा, कौन सी? कर्ण सबसे बड़ी भुजा होगी। यहां पर कुछ एक संबंध लिख रहा हूं, उन संबंधों को ध्यान दीजिएगा। अगर ये तीन हुआ, ये चार हुआ, तो ये फिक्स है पांच। कर्ण कौन है? सबसे बड़ी भुजा। और ज्यादातर कोशिश प्रश्न में सबसे बड़ी भुजा ही निकालनी होती है। छह आठ दस का संबंध होता है, छह आठ, दस। और अगर आपको कोई संबंध याद है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं समझ में आवे तो भी मेरे को बता दीजिएगा, मैं आप लोगों के लिए फिर से नया वीडियो इसी टॉपिक से रिलेटेड बना के पूर्णतया डिटेल से समझा दूंगा। पाँच, बारह और तेरह का संबंध है, ये सारे संबंध भी नोटबुक में अच्छे से लिख लीजिएगा। आठ, पंद्रह, सत्रह, यानी अगर आधार या लंब आठ हुआ, लंब आधार पंद्रह हुआ तो कर्ण सत्रह ही होगा। जैसे नौ, बारह तो पंद्रह, बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, नौ का स्क्वायर इक्यासी, ये दो सौ पच्चीस किसका होता है, पंद्रह का ही तो होता है। जैसे सात चौबीस पच्चीस, सात चौबीस पच्चीस, ये कुछ एक रिलेशन है, आपको अच्छे से याद कर लेने। और भी नौ है, चालीस है, इकतालीस है, नौ चालीस दो छोटी तो ये तीसरी बड़ी भुजा फिक्स है। पंद्रह बीस पच्चीस का भी रिलेशन होता है, ये एक रिलेशन, दूसरा यहां लिख रहा हूं पंद्रह बीस पच्चीस। प्रश्न एक था लेकिन बहुत सारी चीजें आपके लिए बोर्ड पे आपके सामने हैं, और अगर ये चीजें भी आप अच्छे से नहीं लिख पा रहे हो, ये देख के भी आप नहीं पढ़ सकते, तो फिर कंपटीशन एग्जाम में तो फिर आप तैयारी कर रहे हो, वो एग्ज़ाम आपके लिए बहुत लेवल का बन जाएगा। इसके लिए आपको ये चीज़ें लिखनी है, यही तो पढ़ना है। अगर कंपटीशन एग्जाम क्लियर करना है तो ये चीज़ें पढ़नी है, वो चीज़ें आपके सामने बोर्ड पे है। आगे वाले प्रश्न की ओर चल रहे हैं, लेकिन उसमें ये टेबल मैं ज़रूर यूज़ करूंगा, देखिएगा। प्रश्न इसी टाइप का पाइथोगोरस प्रमेय के ऊपर आधारित, यानी पाइथोगोरस प्रमेय के ऊपर आधारित हेडिंग लगाने का रीजन आप समझ गए होंगे अब। तो प्रश्न नंबर सेकंड आपके सामने है, कविता अपने ऑफिस से 10 किलोमीटर पश्चिम की ओर चलती है। कविता अपने ऑफिस से, कविता अपने ऑफिस से 10 किलोमीटर पश्चिम की ओर, पश्चिम की ओर चलती है। यानी कविता नाम की लड़की जो अपने ऑफिस से 10 किलोमीटर पश्चिम की ओर चलती है, वो वहां से दाईं ओर मुड़कर 8 किलोमीटर चलती है। वो वहां से दाईं ओर मुड़कर, दाईं ओर मुड़कर 8 किलोमीटर चलती है, 8 किलोमीटर चलती है। आगे सुनिएगा, अंत में दाईं ओर मुड़कर 4 किलोमीटर जाती है। अंत में 4 किलोमीटर चलकर दाईं ओर क्या मुड़ जाती है।
सॉरी अंत में दाईं ओर मुड़कर, अंत में दाईं ओर मुड़कर चार किलोमीटर जाती हैं, यानी चलती हैं। ठीक है, मुड़कर चलती है। तो आपको क्या पूछा है तो बताओ अब वो ऑफिस से कितनी दूरी पर और किस दिशा में। तो बताओ अब वह, अब वह ऑफिस से, अब वह ऑफिस से कितनी दूरी, कितनी दूरी पर वह किस दिशा में, किस दिशा में है। ठीक है ना, ऑप्शन सुन लीजिए, 10 किलोमीटर उत्तर पूर्व, 10 किलोमीटर उत्तर पूर्व। ऑप्शन बी भी साथ में सुन लीजिए, 8 किलोमीटर उत्तर पूर्व, 8 किलोमीटर उत्तर पूर्व। फिर ऑप्शन सी 8 किलोमीटर उत्तर दिशा में है, या ऑप्शन डी आपके सामने है 10 किलोमीटर दक्षिण पूर्व में, 10 किलोमीटर दक्षिण पूर्व। तो प्रश्न आपके सामने है, हल करने का तरीका आपको अच्छे से समझा रखा है, लेकिन फिर भी एक बार वापस समझ लीजिए। इसमें बोला है कविता अपने ऑफिस से 10 किलोमीटर पश्चिम की ओर चलती है। माना यहाँ पे ये कविता का ऑफिस है और इस ऑफिस से वो चलना प्रारंभ करती है, लेकिन चलती किस दिशा में है? पश्चिम दिशा में, यानी पश्चिम दिशा तो इधर हो गई। दिशाओं का नॉलेज भी साथ में होना चाहिए, उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम। तो ये इधर चली कितने? 10 किलोमीटर। कितना किलोमीटर चली है? 10 किलोमीटर, यहां पर पहुंच गई। फिर बोला गया पश्चिम में चलने के बाद वहां से दाईं ओर मुड़ जाती है। पश्चिम दिशा, पश्चिम दिशा में अगर मैं देखूं तो ये ऊपर की ओर दायां और नीचे है बायां, तो दाईं ओर मुड़ना यानी ऊपर मुड़ के कितने किलोमीटर चली? 8 किलोमीटर। कितने किलोमीटर? 8 किलोमीटर चली, ऊपर की ओर घूम जाती है। अंत में दाईं ओर मुड़ती है। अब वो कौन सी दिशा में है? उत्तर दिशा में। उत्तर दिशा में यानी अंत में दाईं ओर, उत्तर दिशा का दायां उधर है, मुड़कर वो कितने? 4 किलोमीटर चलती है। कितने? 4 किलोमीटर। यहाँ पे लिख लीजिएगा ये चीजें भी। कितने किलोमीटर चलती है? 4 किलोमीटर। ये 4 किलोमीटर। अब वो यहाँ पर है, शुरुआत यहाँ से की थी, अंतिम बिंदु यहाँ पर है। आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है कि अंतिम से बताओ वो ऑफिस से कितनी दूरी पर है और किस दिशा में है। ऑफिस यहाँ है, उसकी दूरी ये है। अब आपको ये बताना है कि ये वाली डिस्टेंस कितनी है। पहले तो ये बताइए, ये 8 है तो ये भी 8 ही है, आठ किलोमीटर ही है, ये पूरा दस, दस में से ये चार, तो ये पीछे कितना बचा? छः किलोमीटर। वापस अच्छे से समझ लीजिएगा, ये आठ है तो ये भी आठ हो गया, ये चार है तो ये वाली दूरी तो चार है, टोटल कितनी है? दस, टोटल कितनी है? दस, दस में से ये चार चला गया तो पीछे कितना बचा? छः किलोमीटर। आठ और छः में क्या संबंध है भाई? आठ और छः में संबंध दस का है, यानी ये ऑफिस और अंतिम बिंदु के बीच की दूरी कितनी है? दस किलोमीटर। अब वो ऑफिस से कितनी दूरी पर और किस दिशा में है, तो ये ऑफिस की स्थिति, ये उत्तर दिशा, यहाँ पे वापस ये उत्तर है, ये दक्षिण है, ये पूर्व है, ये पश्चिम दिशा है। अब वो कौन सी दिशा में है, तो यहाँ से तो पता चल गया दस किलोमीटर दूर है, लेकिन दस किलोमीटर किस दिशा में है? उत्तर पूर्व। कौन सी दिशा में है? उत्तर पूर्व, क्योंकि ये बीच वाली दिशा कौन सी होती है? उत्तर पूर्व के बीच वाली उत्तर पूर्व, तो दस किलोमीटर उत्तर पूर्व। ये प्रश्नों को हल करने का इजी तरीका यही है और इससे इजी नहीं मिलेगा, ये भी मैं कह दूं आपको। आगे वाले प्रश्न की ओर चल रहे हैं और प्रश्न नंबर इसी से रिलेटेड लेते हैं ताकि पूर्णतया कॉन्सेप्ट हम क्लियर कर पाएं इस वीडियो का। ऐसे नहीं कि कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ ही नहीं, वीडियो पूरा देख लिया सर। कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत ज़रूरी है कि ऐसा प्रश्न आगे आ जाए तो कभी मैं गलत नहीं करूंगा, ये मन में विश्वास जब आ जाए तब उस समय आपको ये अपने अंदर भी विश्वास ले आना चाहिए कि पढ़ाने वाला टीचर सही है, क्योंकि पढ़ाने और वो चीज़ें एग्ज़ाम में आने और उस चीज़ को एग्ज़ाम में मैं सॉल्व कर पाऊँ, वहाँ तक पहुँचाने के लिए एक सही गाइडेंस की ज़रूरत होती है। ऐसे तो आप हर जगह से कुछ भी चीज़ें देखें तो वो मायने नहीं रखती है। सही चीज़ें आपको मिल रही है, इसका प्रमाण आपका मन स्वयं ही दे देगा। आगे वाले प्रश्न क्या है, प्रश्न देखिएगा। एक व्यक्ति, एक व्यक्ति यानी एक व्यक्ति पूर्व दिशा में चार मीटर की दूरी तय करता है। पूर्व दिशा में एक व्यक्ति पूर्व दिशा में चार मीटर की दूरी तय करता है, चार मीटर की दूरी तय करता है। चार मीटर वो कौन सी दिशा में चला? पूर्व दिशा में। फिर वो बाईं ओर नब्बे डिग्री पे मुड़ जाता है, फिर वह बाईं ओर, फिर वह बाईं ओर नब्बे डिग्री पे, फिर वह बाईं ओर नब्बे डिग्री पर मुड़ जाता है। नब्बे डिग्री पे वो घूम गया है पूर्व दिशा में चार मीटर चलने के बाद में। फिर आगे और घटना हो रही है और छह मीटर की दूरी तय करता है। नब्बे डिग्री पे घूमने के बाद और छह मीटर की दूरी तय करता है।
छह मीटर की दूरी उसने तय कर ली। आगे क्या बोला जा रहा है, दाईं ओर मुड़ जाता है। छह मीटर की दूरी तय करने के बाद वो दाईं ओर मुड़ जाता है और दाईं ओर मुड़ जाता है और दाईं ओर मुड़ जाता है। आगे देखिएगा, मुड़ जाता है, ठीक है, दाईं ओर घूम गया, लेकिन दाईं ओर मुड़ जाता है और चार मीटर की दूरी तय करके रुक जाता है। और चार मीटर की दूरी, और कितनी, चार मीटर की दूरी तय करके, तय करके रुक जाता है, रुक जाता है। तो प्रारंभिक स्थान से, तो प्रारंभिक स्थान से प्रारंभिक बिंदु से दूरी ज्ञात करो। तो प्रारंभिक बिंदु से उसकी दूरी बताइए, अंतिम बिंदु तक की आपको दूरी बतानी है। ऑप्शन भी सुन लीजिए, चौदह किलो, चौदह मीटर, छह मीटर, तीन मीटर या दस मीटर। चौदह मीटर, छह मीटर, तीन मीटर या दस metre. Option A, option B, option C and option D. अब देखो ये चीज़ें आपको अब तो हल करने का तरीका मेरे को जहां तक विश्वास है आपको समझ में आ ही गया होगा। दिशाओं का नॉलेज हो गया है, उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम। व्यक्ति पूर्व दिशा में चार मीटर की दूरी तय करता है, व्यक्ति यहाँ है शुरुआती बिंदु पर और चार मीटर की दूरी कौन सी दिशा में तय करता है, पूर्व दिशा में। ये प्रारंभिक बिंदु है उसका। आगे बोला जा रहा है फिर वह बाईं ओर मुड़कर 90 डिग्री पे घूम जाता है, यानी बाईं ओर ऊपर की ओर कितना 90 डिग्री पे घूम जाता है, 6 मीटर चलता है। कितना चलता है, 6 मीटर। और बोला गया है और दाईं ओर मुड़ जाता है, उधर मुड़ जाएगा, दाईं ओर मुड़कर 4 मीटर चलता है, कितना 4 मीटर चलता है। तो तय करके फिर वो रुक जाता है। तो प्रारंभिक बिंदु से उसकी दूरी बताइए। प्रारंभिक बिंदु ये है, अंतिम बिंदु यहाँ पर है। प्रारंभिक बिंदु ये है, अंतिम बिंदु वो है। आपको ये वाली डिस्टेंस बतानी है, ये वाली डिस्टेंस अभी निकाल लेंगे। ये चार है, ये चार है, ये छः है। क्या मैं इस लाइन को ऐसे सीधा खींच सकता हूँ और इसको आगे बढ़ाऊं तो ये क्या बना, एक त्रिभुजाकार स्थिति हो गई, वो भी 90 डिग्री समकोण त्रिभुज की स्थिति में हम आ चुके हैं। ये कितनी दूरी होगी, छः ये है तो ये भी छः ही हुई, ये चार, ये चार, ये चार है तो ये भी चार ही है, ये चार है तो ये भी चार।
टोटल चार और चार कितनी हो गई? आठ मीटर। ये नब्बे डिग्री, ये समकोण त्रिभुज, इसका एक भुजा आठ है, दूसरी भुजा छह है, तो ये वाली भुजा कितनी हो गई? आठ, छह में क्या संबंध है? दस का, दस मीटर। कितनी दूरी पर है? दस मीटर। कौन सा ऑप्शन सही है? Option C correct. बात समझ में आ गई होगी। अब कैसा भी प्रश्न आ जाए, कैसा भी घुमा के आ जाए, थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा, कभी गलत नहीं होगा। पाइथोगोरस प्रमेय से रिलेटेड अगर प्रश्न एग्जाम में आ गया तो कभी गलत नहीं होगा। आगे वाले प्रश्न को ध्यान दीजिएगा, आगे वाला टाइप और भी शानदार है और उस टाइप के अंदर मैं कोणों की स्थिति की बात करने वाला हूं। कोणों की स्थिति, ये टेबल अच्छे से बना लीजिएगा नोटबुक में, वेरी मोस्ट टेबल है आप लोगों के लिए। तो कोणों के ऊपर आधारित कॉन्सेप्ट क्या है पहले उसको समझिएगा। कोण संबंधी प्रश्न, कोण संबंधी प्रश्न किस प्रकार से एग्जाम में, इनसे कुछ चीजें क्या याद रखनी है एग्जाम में। पहले आपको जो मैं ये दो डायग्राम बना रहा हूं नोटबुक में अच्छे से बना लेने हैं। ये कौन सी दिशा है? उत्तर। अपन पहले डिग्री ही लिखते हैं यहाँ पे, जीरो डिग्री। मैं इस चीज को लेके ऐसे घुमा रहा हूं शुरुआत में, जीरो से यहां पहुंचा तो कितने डिग्री हो गया? नब्बे डिग्री। क्लियर है ना? नब्बे से यहां पहुंचा तो कितने डिग्री हो गया? एक सौ अस्सी डिग्री। फिर यहां से यहां पहुंचा तो कितने डिग्री हो गया? दो सौ सत्तर डिग्री। फिर यहां से यहां पहुंचा तो तीन सौ साठ। जीरो डिग्री कह दूं, तीन सौ साठ डिग्री कह दूं, एक ही बात है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। जीरो से नब्बे, नब्बे से एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी से दो सौ सत्तर, दो सौ सत्तर से तीन सौ साठ। अब दिशाएं लिखते हैं। ये कौन सी दिशा है? पूर्व दिशा। ये कौन सी दिशा है? उत्तर। ये कौन सी दिशा है? इसके ऑपोजिट लिख देते हैं। ये है आपकी दक्षिण दिशा, पूर्व तो ये है पश्चिम दिशा। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि मैं इसको इस प्रकार रोटेट किया है, यानी घड़ी की विपरीत दिशा। ये है आपके घड़ी की विपरीत दिशा की स्थिति है। कौन सी? घड़ी की विपरीत दिशा। घड़ी की विपरीत दिशा ही है। घड़ी की विपरीत दिशा को मैं क्या बोलूंगा? वामावर्त। क्या बोला जाता है? वामावर्त। ध्यान दीजिएगा, ये नाम क्वेश्चन में खूब सारे प्रश्नों में वामावर्त मिल जाएगा। कहीं ना कहीं घड़ी की विपरीत दिशा, बायां दायां आपको पता ही है। आपको ये हाथ अंगुलियों वाला भाग, सॉरी नाखूनों वाला भाग बायां और हथेली वाला भाग दायां, बस ये चीजें आपको याद रखनी है। इसमें देखिएगा, ये जीरो डिग्री, इसको मैं इस प्रकार घुमा रहा हूं, ये है आपका 90 डिग्री। आगे बढ़ते हैं, ये है आपका 180 डिग्री और आगे बढ़ते हैं, ये है आपका कितने डिग्री, 270 डिग्री और अंतिम स्टेज में यहाँ पे पहुंचेंगे तो ये है 360 डिग्री। ध्यान दीजिए कौन सी दिशा में रोटेट हो रहा है, ये ये हो रहा है घड़ी की दिशा। घड़ी इसी प्रकार राउंड करती है, घड़ी की मिनट और घंटे और सेकंड वाली सुइयां, तो ये है आपके घड़ी की दिशा की स्थिति। तो घड़ी की दिशा में, यानी मैं इसे कहूंगा दक्षिणावर्त घूर्णन। दक्षिणावर्त घूर्णन अच्छे से सुन लीजिएगा, नोटबुक में नोट डाउन कर लीजिएगा। ये दो स्थितियां आपको कहीं नहीं मिलने वाली है, नहीं ये बताने वाले हैं कि आपको सीधा प्रश्न ही हल करवाया जाता है। यहाँ पर ये कौन सी दिशा है, पूर्व, ये है आपके पश्चिम और ये है उत्तर दिशा और ये है दक्षिण दिशा। अभी जो प्रश्न हम लेने वाले हैं उन प्रश्नों में आपको ये डिग्री के साथ वामावर्त, दक्षिणावर्त घूर्णन, घड़ी की दिशा, घड़ी की विपरीत दिशा में घूर्णन, या बाईं ओर मुड़ जाना या दाईं ओर मुड़ जाना, वो स्थितियां हम पढ़ने वाले हैं। क्लियर है ना? तो देखिएगा प्रश्न, ये चीज़ें अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आप अपनी नोटबुक में लिख लीजिए, बहुत ही फायदेमंद चीज़ें हैं। तो आगे चलते हैं प्रश्न की ओर। प्रश्न दक्षिणावर्त और वामावर्त का विशेष ध्यान दीजिएगा। प्रश्न है, मोहन पूर्व की ओर मुख करके खड़ा है और वो बाईं ओर 45 डिग्री। प्रश्न देखिए, मोहन, मोहन नाम का जो व्यक्ति है वो पूर्व की ओर मुख करके खड़ा है। मोहन पूर्व की ओर मुख करके खड़ा है। अब ये क्या घटना हो रही है उसे ध्यान दीजिएगा। पूर्व की ओर मुख करके खड़ा है और वो बाईं ओर 45 डिग्री पर, और वह बाईं ओर, और वह बाईं ओर 45 डिग्री, 45 डिग्री यानी बाईं ओर वो 45 डिग्री पर, फिर दाईं ओर, फिर दाईं ओर 135 डिग्री, 135 डिग्री का मतलब क्या हुआ? सबसे पहले ये 135 डिग्री को मैं कह सकता हूं 90 प्लस 45, 90 प्लस 45, पहले 90 घूम जाइए फिर 90 का आधा और घूम जाइए, ये भी नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। 135 डिग्री के कोण पर घूम जाता है, कोण पर, फिर बाईं ओर, फिर बाईं ओर कितने 225 डिग्री, कितने डिग्री 225 डिग्री के कोण पर अंत में दाईं ओर मुड़ता है।
देखो यहाँ पे बोला मोहन पूर्व की ओर मुख करके खड़ा है और बाईं ओर, वह बाईं ओर 45 डिग्री, फिर दाईं ओर 135 डिग्री के कोण पर, फिर बाईं ओर 225 डिग्री, कितने डिग्री? 225 डिग्री के कोण के कोण पर मुड़ जाता है, मुड़ जाता है। तो आगे क्या बोला है उसको आपका बताना है, बताओ वह अब उसका मुख किस दिशा में। तो बताइए, तो बताइए अब उसका मुख, अब उसका मुख किस दिशा में है। तो प्रश्न को अच्छे से ध्यान दीजिएगा, सॉल्यूशन भी अच्छे से समझिएगा। मोहन पूर्व दिशा की ओर मुख करके खड़ा है और वो बाईं ओर 45 डिग्री पे घूमता है। ये है दिशाएं उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम। मोहन इस दिशा में मुंह करके खड़ा है और वो 45 डिग्री बाईं ओर घूम जाता है। बाईं ओर 45 डिग्री यानी यहाँ, यहाँ से यहाँ पहुंच गया तो 90 हो जाएगा, वो केवल इतना ही पहुंचा है। ये तो वर्तमान में पूर्व में था, लेकिन अभी 45 डिग्री घूमने के कारण इसका मुंह यहाँ आ गया। क्लियर है ना? फिर वो दाईं ओर, फिर वो दाईं ओर 135 डिग्री घूमता है। यहां पर हाथ रखिए, नाखूनों वाला भाग बायां, ये दायां, यानी नीचे घूमेगा। 45 ये, 90 ये, तो वो यहां पे आ जाएगा। कौन सी दिशा में आ गया भाई? दक्षिण दिशा में आ गया। क्लियर है ना? यहां से वो कितना घूम गया? 135 डिग्री। क्लियर है? 135 डिग्री। अब वो कहां पे खड़ा है? पहले पूर्व में था, फिर वो यहां पर उत्तर पूर्व में आ गया बीच में। अब वो उत्तर पूर्व से कहां आ गया है? दक्षिण दिशा में। लेकिन फिर भी वो बाईं ओर घूमता है, बाईं ओर इधर कितना? 225 डिग्री। यहां से यहां पहुंचा 90, 90 से 180, 180 से केवल आधा यहां तक ही जाना है। ये कितना हो गया? 225, 90, 90 और 45, 225। मुख कौन सी दिशा में आ गया? उत्तर पश्चिम। कौन सी दिशा में उसका मुख आ गया है? उत्तर पश्चिम। क्लियर? उत्तर पश्चिम में अब उसका मुख है। आपको यही तो पूछा, उसका मुख कौन सी दिशा में है, तो यानी उत्तर पश्चिम दिशा में उसका मुख है। अब ये प्रश्न करने का और सरल तरीका क्या होगा उसके ऊपर ध्यान दीजिएगा कि आपको करना क्या है, बायां और दायां ये दोनों स्थितियां काउंट कर लीजिए, बायां और दायां। पूर्व की ओर मुख करके खड़ा है, चलो खड़े रहने दीजिए। पहले वो बाईं ओर 45 डिग्री पे घुमा, बाएं के नीचे 45 डिग्री लिख लिया। फिर दाईं ओर 135 घुमा, ये लो दाईं ओर कितना 135, फिर बाईं ओर 225, ये चीजें ही इंपॉर्टेंट है कि पहले बाईं ओर जो घुमा है बाएं के नीचे, दाईं ओर जो घुमा है वो दाएं के नीचे। बाईं ओर 45 डिग्री, फिर दाईं ओर 135 डिग्री उधर लिख दिया, बाईं ओर फिर 225, टोटल कितना हुआ? टोटल यानी बाईं ओर वो कितना घुमा है 225 और 45 270, दाईं ओर 135, ज्यादा किधर घुमा है? बाईं ओर ही तो घुमा है, तो टोटल कितना 135 डिग्री। 270 में से 135, 135 ही बचेगा। ये 135 डिग्री मूल स्थिति से, मूल स्थिति से बाईं ओर, समझ गए आप लोग, मूल स्थिति से बाईं ओर, क्योंकि ये बाईं ओर ही तो है ज्यादा, बाईं ओर 270 डिग्री घुमा, दाईं ओर 135, दोनों का अंतर 135 डिग्री का है। ये 135 डिग्री मूल स्थिति से बाईं ओर ज्यादा घुमा है, इसका मतलब जैसे ये आपके चार दिशाएं, उत्तर, दक्षिण, ये पूर्व, ये पश्चिम। मूल यानी प्रारंभिक स्थिति में वो कौन सी दिशा में है? पूर्व दिशा में, यही है पूर्व दिशा। पूर्व दिशा से 135 डिग्री घूम जाइए, ये 90 और 90 और 45, यानी ये कौन सी दिशा में आ गया? उत्तर पश्चिम। तो सीधा ज्ञात कर लीजिए, सीधा ज्ञात करने का तरीका भी आपके सामने है, बेसिक से करने का तरीका भी आपके सामने है। इससे इजी ना तो मिलेगा और ना ही आप कर पाओगे। एग्जाम में यही चीज़ें अगर याद रहती है तो कभी एग्जाम में अपन गलती नहीं करेंगे। और भी मैं बहुत ही शानदार प्रश्नों के साथ इस दिशा परीक्षण के टॉपिक को अगले वाले वीडियो में आगे बढ़ाऊंगा। उसमें और भी आपके कोण से रिलेटेड और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न मैं हल करवाने वाला हूं, तो कंटिन्यू बने रहें, वीडियो को पूर्णतः देखें, अपने मित्रों तक इसे शेयर कर दीजिए और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ज़रूर। और हम 21 अगस्त को आप लोगों के लिए जो, जो कॉन्टेस्ट आयोजित करवा रहे हैं, पैसा जीतो कॉन्टेस्ट, उसमें ज़रूर पार्टिसिपेट करें और पैसा कमाने का मौका आपको पढ़ाई के साथ मिल रहा है तो उसका उचित उपयोग करें। मिलते हैं आगे वाले वीडियो के साथ। धन्यवाद।